दोस्तों आप अगर इंस्टाग्राम यूज करते हो तो कभी-कभी अनजाने में कोई फोटो या वीडियो आप से डिलीट हो जाते हैं लेकिन बाद में उसको रिकवर जाता है इंस्टाग्राम का ये नया अपडेट है उसके लिए आपको इस अपडेट को यूज करने के लिए पहले आपको अपने इंस्टाग्राम को अपडेट करना होगा तो चलिए मैं इसको अपडेट करता हूँ बीन अपडेट किये आप उस फीचर्स को यूज नहीं कर पाएंगे तो सबसे पहले आप पहले प्लेक श्टोर में जाके उस इंस्टाग्राम को अपडेट करना होगा तो मेरा इंस्टाग्राम अपडेट हो चुका है देख सकते हैं अभी ये इंस्टालिंग प्रोसेस में हैं इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा तभी ये वीडियो आपको समझ में आएगी नहीं तो बहुत प्राबलम होने वाली है वीडियो और जो पोस्ट हैं उनको डिलीट करूंगा फिर आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप इसको रीकवर कर सकते हैं देखिए मैं इस पोस्ट को यहां से डिलीट करूंगा यह पुश्ट हो गया और यह रिल्स को मैं यहां से डिलीट करूँगा देख लीजिए बाद में इसी को रिकवर करने वाला हूँ यहां से मैंने इसको डिलीट कर दिया तो इसके लिए रिकवर करने के लिए सबसे पहले तो आपको सेटिंग में जाना होगा मेंदाइब को हिसानी स्वाइब में जारा होगा एकाउट टेच सकते हैं रिसेंटली डिलेटिट का य आपको क्लिक करेंगे तो जितने भी आपके डिसेंटली जो डीलेटेट आइटम्स हैं यहां पर फोटो और यहां पर रिल्स दोनों है इसको यह रिल्स है इसको मैं रिकवर करूँ रिस्टोर यहां आप से यह रिस्टोर हो क्या कि यहां पर आपको कुछ आथेंटिकेशन मांगे का शिक्योर करने के लिए यह आप से पूछेगा कि तो यहां पर आपको वेरिफाई करना होगा यह एक OTP प्सेंड करेगा आपके रिजिस्टर नमबर पर तो इसको वेरिफाई कर लेते हैं देखिए यह वेरिफाई हो गया यानि कि यह जो फोटोस है इसको भी इस्टूर कर लेते हैं यहां से चलते हैं प्रोफाईल पर देखते हैं वह फोटोस और रिल्स हम लोगों का वापस आया है कि नहीं तो देखिए यह फोटोस और यह रिल्स दोनों वापस आ गए हैं तो एक चानकारी मैं अभी आपको दे दूं कि यह जो रिकवर कर सकते हैं वो ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर यह आपको करना होगा 24 घंटे के बाद यह पर्मानेंटली इंस्टाग्राम इसको डिलीट कर देता है याणि कि अगर आज आप से कोई फोटो या वीडियो्स डिलीट पर देते हैं तो इसको आप 24 घंटे के अंदर ही केवल इस अम इंस्टाग्राम से आप उसको रिकवर कर कर सकते हो अगर 24 गंटे से जादा समय हो जागा तो आप इसको रीकवर नहीं कर सकते वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा धन्यवाद